दिल्ली आबकारी नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार Arvind Kejriwal की याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने केजरीवाल की अंतरिम जमानत पर कोई फैसला नहीं दिया है और इस मामले में अगली सुनवाई 9 मई को होगी। कोर्ट ने आज समय की कमी के कारण मामले पर कोई आदेश नहीं दिया। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने ED से कई सवाल किए। कोर्ट ने पूछा कि केजरीवाल को गिरफ्तार करने में दो साल क्यों लग गए। इस पर ED की ओर से पेश हुए additional solicitor general SV Raju ने कहा कि जब जांच शुरू की थी तो ED की जांच सीधे तौर पर केजरीवाल के खिलाफ नहीं थी, इसलिए शुरुआत में उनसे जुड़ा एक भी सवाल नहीं पूछा गया। जांच उन पर केंद्रित नहीं थी। जांच के दौरान उनकी भूमिका सामने आई। वहीं सोलिसिटर जनरल एसवी राजू ने जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दीपांकर दत्ता की बेंच को बताया कि इलेक्ट्रॉनिक सबूत नष्ट करने और 100 करोड़ रुपए के हवाले के जरिए भेजने के आरोप हैं। ED के दलील पर जजों ने कहा है कि 100 करोड़ प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है, लेकिन घोटाले को 1100 करोड़ का बताया जा रहा है। इतनी बढ़त कैसे हुई? इस पर additional solicitor general SV Raju ने कहा है कि ऐसा शराब पॉलिसी के फायदे की वजह से हुआ है। इस जस्टिस खन्ना ने कहा है कि पूरी आय अपराध आय कैसे हुई। वहीं ED ने कोर्ट में केजरीवाल की याचिका का विरोध करते हुए बताया कि उनका नाम जांच के दौरान सामने आया। सोलिसिटर जनरल ने कहा है कि ये संदेश नहीं जाना चाहिए कि कानून की निगाह में नेता आम नागरिक से अलग हैं। ED ने सीएम Arvind Kejriwal को 21 मार्च को गिरफ्तार किया था। इससे पहले ED ने उन्हें मामले में पूछताछ के लिए नौ समन जारी किए थे। हालांकि केजरीवाल किसी भी समन पर पेश नहीं हुए थे।